你放手！
你太小看我们家龟。
Welcome back rockers, स्वागत है आपका स्वीट कॉम्बैट के 20 पार्ट में। दोस्तों अगर आपने पिछले एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो पहले उनको जाकर देखिए, फिर इस सीरीज का आनंद उठाइए। पिछले पार्ट में फैंग्यू के दादाजी ने मिंगटैन की दोनों नौकरियां छीन ली थी और उन दोनों शॉप्स को भी खरीद लिया था, यहां तक कि उसकी हाउस ओनर को भी धमकाकर उसका घर खरीद लिया था। अब इस वजह से मिंगटैन के पास रहने के लिए घर नहीं होता और वो बयूनो के घर चला जाता है। अब इस पार्ट की शुरुआत में बयूनो के घर तीन आदमी आते हैं। वे कहते हैं कि हम एक बड़ी कंपनी से आ रहे हैं और हम आपके होटल और घर को अच्छे दाम पर खरीदना चाहते हैं। बयूनो की माँ समझ जाती है कि ये उसी बड़े आदमी का काम होगा। वो उनको खूब डांटती है कि मेरे होटल और घर को खरीदने वाले तुम होते कौन हो, लेकिन बदले में वो बहनों की माँ से लड़ने लगते हैं कि बचने के अलावा तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं है। तब जाओमे के पापा वहां आते हैं और उनको खूब डांटते हैं, तुम्हें शर्म नहीं आती, एक औरत से इस तरह लड़ते हो। ये कहकर वो तीनों को खूब मारते हैं और वो वहां से भाग जाते हैं। अब इस हाथापाई में बयूनो की माँ और जाओमे के पापा दोनों को चोट लग जाती है। दोनों एक दूसरे की चोट पर दवा लगा रहे होते हैं। तब बयूनो और मिया आ जाते हैं और इन्हें इस तरह देखकर दोनों शॉक हो जाते हैं। दरअसल जाओमे के पापा और बयूनो की माँ कुछ ज्यादा ही क्लोज फ्रेंड्स बन गए होते हैं। मिया पूछती है कि आप दोनों को चोट कैसे लगी, फिर वो उनको पूरी बात बताते हैं और उन आदमियों का कार्ड उनको दिखाते हैं। अब उस पर फैंग कॉर्पोरेशन का नाम होता है और ये दोनों समझ जाते हैं कि फैंग्यू के दादाजी ने ही ये सब काम किया है, ये सब फैंग्यू की वजह से ही हुआ है। ये कहकर मिया बहुत ही गुस्सा होकर चली जाती है। अब अगले सीन में फैंग्यू मिंगटैन के घर जाती है, लेकिन हाउस ओनर कहती है कि मिंगटैन ये घर खाली कर चुका है। फैंग्यू चौंक जाती है कि मिंगटैन ने मुझको क्यों नहीं बताया, और तब मिया उसको कॉल करती है। मिया फैंग्यू से मिलती है और कहती है कि तुम्हारी वजह से मिंगटैन को ये सब झेलना पड़ रहा है, तुम्हारे दादाजी ने उसको बेघर कर दिया। इस तरह वो फैंग्यू को बहुत ही डांटती है। अपने दादाजी के बारे में ये सब सुनकर फैंग्यू एकदम गुस्से में वहां से चली जाती है और फिर वो सीधे दादाजी के पास जाती है और कहती है कि क्या आपके अंदर इंसानियत नाम की कोई चीज है कि नहीं, मिंगटैन के साथ आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? दादाजी कहते हैं कि मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था बेटी, मैंने उसको एक ऑफर दिया लेकिन उसने मेरा ऑफर लेने से इनकार कर दिया, इसीलिए मुझको ये सब करना पड़ा और ये सब मैंने तुम्हारी भलाई के लिए तो किया है। अब फैंग्यू अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाती और पूछती है कि आज तक आपने मेरी भलाई के लिए किया क्या है? अंकल जी मुझसे कितना प्यार करते थे, मेरा कितना ख्याल रखते थे, लेकिन आपने उनके साथ क्या किया? उन्हें नौकरी से निकाल दिया। इस वजह से उन्हें बॉक्सिंग फिर से शुरू करनी पड़ी और टूर्नामेंट में वो मारे भी गए, लेकिन तब भी आपका दिल नहीं पिघला। उस दिन भी आपने यही कहा था कि आपने अंकल जी को स्ट्रांग बनाने के लिए उनको नौकरी से निकाल दिया था। अगर आपने वैसा नहीं किया होता तो आज मेरे अंकल जिंदा होते। सच बताऊं दादाजी, आप मेरी भलाई करने के नाम पर मेरी लाइफ की हर खुशी को मिट्टी में मिला रहे हैं। और इस तरह वो बहुत ही कुछ कह जाती है। तब दादाजी कहते हैं कि तुम ये सब इसलिए कह रही हो क्योंकि तुम सच नहीं जानती, तो आज सच सुनने के लिए तैयार हो ही जाओ। मिंगटैन के पापा मर गए ये तो तुम जानती हो, पर क्या तुम ये जानती हो कि उसके पापा कैसे और क्यों मरे?
वो एक फ़ेमस बॉक्सर थे। एक टूर्नामेंट में उन्होंने अपने अपोनेंट को मार डाला और इस वजह से वो बहुत ही गिल्टी फील करने लगे। उस हादसे को भूलने के लिए वो शराब के आदी हो गए और आखिर में मर गए। और उन्होंने जिस आदमी को रिंग के अंदर मारा, पता है कौन था वो आदमी? वो आदमी कोई और नहीं बल्कि तुम्हारे प्यारे अंकल जी थे। और ये सुनकर तो फैंग्यू की धड़कन ही रुक जाती है। उसकी तो कुछ भी समझ में नहीं आता और वहाँ से भाग जाती है। फिर वो मिंगटैन के पुराने घर पहुँचती है और वहाँ बैठकर सोचने लगती है कि शायद दादाजी झूठ बोल रहे हैं, मुझे सोच समझकर फैसला करना होगा। और तब मिंगटैन फैंग्यू को ढूंढता हुआ वहाँ पर आता है। वो कहता है कि फैंग जोयू ने मुझे बताया कि तुम फिर से दादाजी से लड़कर आई हो, तुम ऐसा क्यों कर रही हो? मैं अपनी प्रॉब्लम्स को खुद ही ठीक कर लूँगा, तुम प्लीज़ दादाजी से माफ़ी मांग लो। तब फैंग्यू पूछती है कि क्या तुम्हारे पापा एक बॉक्सर थे? अब मिंगटैन समझ नहीं पाता कि ये सवाल क्यों कर रही है। आ, हाँ मेरे पापा बॉक्सर थे। और अब फैंग्यू को डर लगने लगता है। और क्या तुम्हारे पापा ने आखिरी मैच दूसरे स्टेट में जाकर खेला था? क्या उन्होंने डेथ स्ट्राइक मूवमेंट से अपने अपोनेंट को मार डाला था? और यहाँ मिंगटैन हैरान होता है कि ये इन बातों को कैसे जानती है और इस वक्त अचानक ये सब क्यों पूछ रही है। वो कहता है कि हाँ ये सब कुछ ठीक है। अब फैंग्यू से अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं होता और वो तुरंत वहां से जाने लगती है। मिंगटैन उसका हाथ पकड़कर पूछता है कि तुम ये सब क्यों पूछ रही हो और इस बात पर इतना गुस्सा क्यों हो रही हो? फैंग्यू कहती है कि तुम्हारे पापा ने रिंग के अंदर जिस बॉक्सर को मार डाला था वो मेरी जान से भी प्यारे मेरे अंकल जी थे। और ये कहकर वो रोने लगती है और वहां से भाग जाती है। और मिंगटैन को बहुत ही बुरा लगता है। फैंग्यू रोती हुई घर पहुंचती है। उसकी हालत देखकर फैंग जोई उसको एक कमरे में लेके जाता है। फिर वो दादाजी से आर्ग्यू करता है कि बहुत साल बाद दीदी इतनी खुश थी, लेकिन आपने न जाने उससे क्या कहा और वो फिर से उसको रुला दिया है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि आप इतना बुरा काम कर सकते हैं। आखिर में वही हुआ जो आप चाहते थे। अब दीदी मिंगटैन से फिर से नफरत करने लगेगी। कम से कम अब तो आप मिंगटैन को चैन से रहने दीजिए, प्लीज उस बेचारे को परेशान मत कीजिए। ये कहकर फैंग जोई गुस्से में चला जाता है और फैंग्यू बहुत ही उदास बैठी होती है। तब मिंगटैन उसे voice मैसेज करता है कि मुझको बहुत ही बुरा लग रहा है, तुम्हारा दुख मुझसे देखा नहीं जाता। फैंग्यू रिप्लाई करती है कि फिक्र मत करो, मैं ठीक हूँ, लेकिन मुझे थोड़ा वक्त चाहिए। कुछ दिन अगर हम दोनों ना मिले तो बेहतर होगा। जब मेरे माइंड के सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे तो मैं खुद ही तुमसे मिलने आ जाऊंगी। अब मिंगटैन का दिल ही टूट जाता है कि अब फैंग्यू उससे कभी नहीं मिलेगी, पर वो हिम्मत करके कहता है कि तुम जितना चाहो टाइम ले लो और जल्दी सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब अगले सीन में अकड़ू कहीं पर जा रहा होता है कि हुडी बीच में आ जाता है और अकड़ू पूछता है कि अरे तुम कौन हो? लेकिन वो ठीक से जवाब नहीं देता और अकड़ू के नजदीक आने लगता है। अब अकड़ू घबराकर उसको अटैक करने जाता है, लेकिन एक ही पंच में वो अकड़ू को लहूलुहान कर कर चला जाता है। अब अकड़ू हॉस्पिटल में होता है। सुनहाओ और जियो फैंग उससे मिलने आते हैं और पूछते हैं कि वो कौन था जिसने तुम पर हमला किया? गुरु वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन वो एक जबरदस्त फाइटर है, उसके मूवमेंट्स बिजली की तरह फास्ट हैं। मैं ये भी नहीं जानता कि उसने मुझको मारा क्यों। अच्छा ठीक है, तुम रेस्ट करो, हम इसका पता लगाएंगे। अब ये कहकर दोनों बाहर आते हैं। सुनहाओ जियोफैंग को भी वार्न करता है कि फाइनल्स के पास आते ही सबको इस तरह का रिस्क होता है, इसलिए तुम भी केयरफुल रहना। अब यहाँ मिंगटैन जाओमी को सारी बातें बता रहा होता है और कहता है कि फैंग्यू बहुत ही परेशान है, आप प्लीज उसको हिम्मत दीजिए। ये सुनकर जाओमी चौंक जाती है कि मिंगटैन के पापा ने फैंग्यू के अंकल जी को मार डाला था।
यार जूनियर, अभी अभी तो तुम्हारा प्यार शुरू हुआ था और शुरू होते ही दादाजी ने उसका दी एंड कर डाला। मैं उसको समझाने की कोशिश करूंगी कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, पर फैंग्यू अपने अंकल जी से बहुत ही प्यार करती थी और हमेशा कहती थी कि उसके अंकल जी को जिसने मारा वो उसको कभी माफ़ नहीं करेगी और मुझे नहीं लगता कि वो इतनी जल्दी भूल पाएगी। यहाँ तक कि उसने मुझको भी धमकी दी थी कि अगर मैंने अपने पापा से डेथ स्ट्राइक सीखा तो वो मुझसे फ्रेंडशिप तोड़ देगी। क्या आपके पापा डेथ स्ट्राइक जानते हैं? जाओमी कहती है हाँ, और बताती है कि शायद मेरे पापा तुम्हारे पापा को भी जानते थे। और अब दोनों जाओमी के पापा से मिलने जाते हैं। अब यहाँ मिया और बयूनो कॉलेज में होते हैं। तब बयूनो को एक मैसेज आता है, उसमें लिखा हुआ होता है कि ये लोग जिस एमएमए इवेंट के लिए गए थे वहां पर एक बॉक्सर की मौत हो गई है और वो बॉक्सिंग रिंग के अंदर फाइट करते वक्त मर गया था। ये वही बॉक्सर है जिससे मिंगटैन ने उस दिन बात की थी और फिर अगले दिन उस बॉक्सर की पत्नी फैंग्यू की आंटी जी से इंश्योरेंस फ्रॉड के बारे में बात कर रही थी। मिया ने भी उनकी बातें सुन ली थी और ये बात सुनकर ये दोनों बड़े ही शौक हो जाते हैं। वहां जाओमी अपने पापा को मिंगटैन के बारे में सब कुछ बता देती है। वो कहते हैं कि मुझे तो उसी दिन लग गया था कि इसके मूवमेंट्स मैंने कहीं देखे हैं, तो तुम मेरे दोस्त के बेटे हो। देखो बेटा, अब तुम खुद को अकेला मत समझो। मैं अपने दोस्त के बच्चों को इस तरह भटकने नहीं दूंगा। मैं तुम्हारे भाई बहन का ख्याल रखूंगा। इस तरह वो बहुत ही केयरिंग तरीके से बात करते हैं। और तुम रोज यहाँ पर आ जाना, मैं तुमको आगे की ट्रेनिंग दूंगा और डेथ स्ट्राइक भी सिखाऊंगा। तुम बिल्कुल अपने पापा की तरह बहुत ही शांत और अच्छे स्वभाव के लगते हो, लेकिन मुझे हमेशा शक था कि तुम्हारे पापा जैसा शांत इंसान किसी की जान कैसे ले सकता है। जरूर कोई गलती हुई होगी। लेकिन मिंगटैन कहता है कि मैं डेथ स्ट्राइक नहीं सीखना चाहता, उसकी वजह से मेरा परिवार तहस नहस हो गया और फैंग्यू के अंकल जी भी मर गए। फिर जाओमी भी कहती है कि पापा उससे इस बारे में बात मत कीजिए, वो पहले से बहुत परेशान है। अब जाओमी फैंग्यू के पास जाकर कहती है कि मैं तुम्हारा दर्द समझती हूँ, लेकिन अगर मिंगटैन के पापा ने गलती की भी तो तुम उसकी सजा मिंगटैन को मत दो। वो खुद भी बहुत ही परेशान है और उसने ये सब एक्सपेक्ट नहीं किया था, इसलिए तुम अच्छी तरह से सोचकर फैसला करो। और यह कहकर वो चली जाती है। यहाँ क्लास में मिया उन दो औरतों के बारे में सोच रही होती है जो उस दिन रेस्टोरेंट में बैठकर इंश्योरेंस फ्रॉड जैसी चीजों के बारे में बात कर रही थी। उस दिन मिया ने खूब पी रखी थी, इसलिए उसको कुछ ठीक से याद भी नहीं था, लेकिन उसे लगता था कि शायद इंश्योरेंस के पैसों के लिए ही वो बॉक्सिंग रिंग के अंदर मर गया था और शायद फैंग्यू के अंकल जी के मामले में भी कुछ ऐसा ही हुआ होगा। यहाँ फैंग जोई मिंगटैन के घर के बाहर वेट कर रहा होता है। मिंगटैन के आते ही वो उसको घर की चाबी देता है और कहता है कि अब तुम्हें यहाँ से कोई नहीं निकाल सकता। पर मिंगटैन कहता है कि मैं दूसरा घर ढूंढ लूंगा, मेरे लिए तुम परेशान मत होना। ये कहकर वो चाबी लौटा देता है। इस पर फैंग जोई कहता है कि अब मैं इस घर का ओनर हूँ, लेकिन लेकिन मैं तुमको यहाँ पर फ्री में रहने को नहीं दे रहा हूँ। तुम हर महीने मुझको रेंट दे देना। अगर अब तुमने ये घर छोड़ दिया तो मुझे और फैंग्यू को बहुत ही बुरा लगेगा। अब मिंगटैन चाबी ले लेता है और फैंग्यू के बारे में पूछता है। फैंग जोई बताता है कि वो अब भी बहुत ही परेशान है, मुझे एक जरूरी काम है, और ये कहकर वो जाने लगता है। अब मिंगटैन उसको रोक कर कहता है कि मैं फैंगू से एक बार मिलना चाहता हूँ, क्या तुम इसमें मेरी मदद करोगे? मैं तुम्हारी फीलिंग समझ सकता हूँ, लेकिन इस वक्त मेरी दीदी बहुत ही गुस्से में है और उदास भी है। अगर इस वक्त तुम मुझसे मिलोगे तो बड़ी problem हो सकती है। क्या इस वक्त तुम्हारा उससे मिलना जरूरी है?
हाँ फैंग जोयू, मैं उससे मिलना चाहता हूँ और बात करना चाहता हूँ, तभी ये problem सॉल्व हो सकती है। और फैंग जोयू मिंगटैन को अपने घर लेके जाता है। यहाँ फैंगयू का मूड बहुत ही खराब होता है और वो गुस्से में प्रैक्टिस कर रही होती है। फैंग जोयू कहता है कि गुस्से में और वो भी अकेले में प्रैक्टिस करना सेहत के लिए हानिकारक है, इसीलिए तुम्हारे साथ प्रैक्टिस करने के लिए कोई आया है, देखो कौन है। ये कहकर वो मिंगटैन को वहां छोड़कर भाग जाता है। अब फैंगयू का गुस्सा और बढ़ जाता है। मिंगटैन कहता है कि मैं तुम्हारा दुख समझ सकता हूँ, लेकिन तुम मेरे बारे में भी तो जरा सोचो। पिछली जनरेशन की गलती की सजा तुम मुझको क्यों दे रही हो? इसमें मेरा क्या दोष है जो तुम मुझको सजा दे रही हो? इतना ही नहीं, उस दुर्घटना के बाद मेरे पापा एकदम से टूट चुके थे, इसीलिए उन्होंने हद से ज्यादा पीना शुरू कर दिया था। मेरी माँ को सब खूनी की पत्नी कहकर उसका दिल दुखाते थे और ये सब वो सह नहीं सकी और हम सबको छोड़कर चली गई। और हद से ज़्यादा शराब पीने की वजह से मेरे पापा भी तड़प तड़प कर मर गए। इसलिए मुझे फाइटिंग से नफरत है और मैं अपने पापा से भी नफरत करने लगा था। इसलिए बहुत ही मुश्किलों के बीच मेरी लाइफ चल रही थी और तब मेरी लाइफ में एक दिन तुम आई। तुमने मुझको फाइट सीखने को कहा, मुझे बताया कि इस तरह शांत रहने से कोई मेरा फायदा उठा लेगा और मुझको परेशान करेगा, और तुम्हारे कहने पर मैंने बॉक्सिंग सीखी और तब से मेरी लाइफ भी चेंज होने लगी। मुझे तुम मिल गई तो लगा कि मेरी लाइफ का भी कोई मतलब है, पर अब तुम्हें इस तरह से दुखी और परेशान देखकर मुझसे रहा नहीं जाता। इस बुरे वक्त में मैं तुमसे अलग नहीं होना चाहता, चाहे जो भी हो जाए, हम दोनों को साथ मिलकर उसको फेस करना है। अब इस तरह मिंगटैन बहुत ही इमोशनल हो जाता है और फैंग्यू भी सोचने लगती है। अब अगले सीन में मिंगटैन उसी पुराने घर में लौट आता है, सब उसकी मदद करते हैं और फैंग्यू भी उसके घर पर आई होती है। लगता है फैंग्यू का गुस्सा कम हो गया है। यहाँ सुनहाओ जाओमी के घर के बाहर वेट कर रहा होता है। जाओमी बाहर आती है लेकिन सुनहाओ को देखकर घर के अंदर चली जाती है। सुनहाओ उसके पीछे जाता है और कहता है कि अकड़ू को किसी ने मारा है और वो हॉस्पिटल में है। इस पर जाओमी कहती है कि उसके साथ तो ऐसे ही होना था, वो हर किसी को मारता फिरता था, जरूर उनमें से किसी ने बदला लिया होगा। सुनहाओ कहता है कि मैंने उसका पता लगा लिया है, वो किसी दूसरे कॉलेज का लड़का है जो टूर्नामेंट के फाइनल्स के लिए सिलेक्ट हो गया है, और एक दिन उस लड़के ने मुझे भी फाइट करने के लिए उकसाया, लेकिन मैंने मना कर दिया था और उसी बात का गुस्सा उसने अकड़ू पर निकाला है। वो लड़का बहुत ही स्ट्रांग है, इसलिए तुम भी जरा अलर्ट रहना, और ये बताने मैं यहाँ पर आया था। तभी अचानक टेबल के पीछे से जाओमी के पापा उठते हैं और पूछते हैं, क्या तुम दोनों में फिर से सुलह हो गई? जाओमी पापा को डांट कर अंदर भाग जाती है। अब सुनहाओ उनसे कहता है कि जाओमी का ध्यान रखें, फिर वो बाहर आ जाता है, लेकिन अब हुडी सुनहाओ को फॉलो करने लगता है और फिर कुछ देर बाद सुनहाओ को पता चल जाता है और वो उससे डायरेक्टली कहता है कि तुमने मुझसे फाइट करने के बजाय अकड़ू को मारा है, हिम्मत है तो अभी इसी वक्त मेरे साथ फाइट करो, और ये कहकर वो रेडी हो जाता है। अब हुडी इसी मौके का इंतजार कर रहा था और वो झट से सुनहाओ की नाक पर अटैक करता है और सुनहाओ एक सेकंड के लिए अपना होश खो देता है और उसकी नाक से खून बहने लगता है। अब वो डगमगा जाता है लेकिन फिर भी खड़ा रहता है। और दोस्तों इसी के साथ ये पार्ट यहाँ पर खत्म होता है, लेकिन कल का पार्ट मिस मत करना क्योंकि कल हम इसका फाइनल मैच देखने वाले हैं। एंड फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस सीरीज की वीडियोस को शेयर भी कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसका मजा जा सके। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखिए and finally thanks for watching.